नमस्कार किसान साथियों, फार्मिंग किसान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। किसान साथियों, आज हम लेकर आए हैं अगले सप्ताह में कौन कौन सी फसल महँगी होगी और कौन सी फसल मंदी होगी। किसान साथियों, इससे पहले यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल फार्मिंग किसान पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। फार्मिंग किसान चैनल पर आपको रोजाना mandibhav, साप्ताहिक तेजी मंदी रिपोर्ट, वायदा बाजार भाव, सरकारी योजनाएँ और खेती से जुड़ी सही समय पर सही जानकारी उपलब्ध करवाई जाती है। किसान साथियों, सबसे पहले जानते हैं नरमा में तेजी आएगी या मंदी। किसान साथियों, कॉटन बाजार दबाव में जरूर है, लेकिन धीरे धीरे बाजार उभर रहा है। बीते दिनों में कॉटन में एक बार हल्की गिरावट आई, फिर वापस नरमा कल ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये बिका। कल एम सी एक्स कॉटन सात सौ रुपये की तेजी के साथ अड़तीस हज़ार चार सौ पर पहुंच गया था। किसान साथियों, कॉटन बाजार फिर गर्म हो रहा है, डिमांड ज़्यादा है, लेकिन सप्लाई व आपूर्ति कम हो रही है। अगले सप्ताह नरमा बारह हज़ार पार कर सकता है और एम सी एक्स कॉटन चालीस हज़ार के स्तर को छू सकता है। किसान साथियों, बात करते हैं ग्वार के भाव की। ग्वार में तेजी आएगी या मंदी। किसान साथियों, वैश्विक बाजार में क्रूड ऑयल का दाम 125 डॉलर प्रति बैरल हो गए, लेकिन किसान साथियों, क्रूड ऑयल महंगा होने के बाद भी ग्वार में गिरावट दर्ज की गई थी। कारण था रूस यूक्रेन युद्ध के कारण भारत की सप्लाई प्रभावित होना। किसान साथियों, सूत्रों से मिली खबर के अनुसार अगले दो सप्ताह में ग्वार कर सकता है किसानों की चांदी। किसान साथियों, पिछले दो दिनों से ग्वार में जबरदस्त तेजी देखने को मिली। ग्वार वापस 5200 से 6000 पर आ टिका। वहीं पर एनसी डेक्स पर ग्वार गम तेजी के साथ ग्यारह हजार दो सौ पच्चीस रुपये पहुंच गई। ऐसे में अनुमान है कि ग्वार 7000 से 9000 के आंकड़ों में बिक सकता है। किसान साथियों, बात करते हैं गेहूं की। किसान साथियों, आप सभी को पता है रूस यूक्रेन युद्ध के कारण रूस पर यूएनए द्वारा प्रतिबंध लगाए गए हैं। रूस गेहूं का सबसे बड़ा निर्यातक देश है। ऐसे में भारत की सप्लाई बढ़ने की संभावना है, जिसके रुझान भारत में शुरू हो गए हैं। भारत ने फरवरी में छियासठ लाख मैट्रिक टन गेहूं निर्यात कर अपना ऐतिहासिक रिकॉर्ड दर्ज किया। किसान साथियों, एमपी की मंडियों में गेहूं 2500 से 2600 रुपये प्रति क्विंटल बिक रही है। वहीं पर अनुमान है कि देश में गेहूं 3000 के स्तर को छू सकती है, लेकिन किसान साथियों, इसका लाभ किसानों को शायद ही मिले, क्योंकि भारत सरकार और एफसीआई व राज्यों के गोदामों में 470 मैट्रिक टन का स्टॉक पड़ा हुआ है, जो कि आवश्यकता से दो गुना है। किसान साथियों, गेहूं का मिनिमम भाव 2500 से 2600 तक रह सकता है। किसान साथियों, बात करें सरसों की। किसान साथियों, अब की बार किसानों का रुझान गेहूं से हटकर सरसों की तरफ ज़्यादा है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय बाजार में खाद्य तेल की डिमांड भी ज़्यादा है, जिसके चलते सरसों में अभी तक तेजी जारी है। किसान साथियों, वर्तमान में सरसों एमएसपी से ऊपर बिक रही है।
भाव सात हज़ार के करीब लग रहे हैं। वहीं पर नई सरसों की आवक बढ़ रही है, लेकिन किसान साथियों, मिलों में डिमांड ज़्यादा होने के कारण नई सरसों का भाव भी पैंसठ सौ से लेकर सात हज़ार रुपये तक चल रहा है। किसान साथियों, नई सरसों की आवक बढ़ने की संभावना है, लेकिन भाव स्थिर रहने का अनुमान है। हालाँकि पुरानी सरसों में हल्की तेज़ी देखने को मिल सकती है। किसान साथियों, बात करें सोयाबीन की भाव की तो सोयाबीन अभी थोड़ी मंदी ज़रूर है। नई सरसों की आवक आने के कारण गिरावट दर्ज की गई, लेकिन किसान साथियों, सोयाबीन बाज़ार में अगले हफ़्ते में फिर से तेज़ी आने की संभावना है, क्योंकि कल सोया तेल भी महँगा हुआ था। किसान साथियों, बात करें अगले सप्ताह में जीरे की। किसान साथियों, अगले सप्ताह में जीरा भी दोबारा बना सकता है रिकॉर्ड। भारतीय घरेलू बाज़ार में बढ़ती मसाला डिमांड के कारण किसान साथियों, वर्तमान में जीरा राजस्थान में अठारह हज़ार से बाईस हज़ार तक बिक रहा है, जो अगले सप्ताह तेईस हज़ार को पार कर सकता है। किसान साथियों, बात करें बाजरा की, बाजरा में तेज़ी देखने को मिलेगी। नई फ़सल जून और जुलाई में आने की संभावना है। ऐसे में बाजरा भी दो हज़ार से लेकर बाईस सौ पचास तक बिक सकता है। किसान साथियों, बात करें मक्का की, रूस यूक्रेन युद्ध के कारण सबसे ज़्यादा सप्लाई प्रभावित हुई है तो गेहूँ और मक्का की हुई है। किसान साथियों, मक्का में 40 प्रतिशत तक की तेज़ी देखने को मिल सकती है।
यो।
धन्यवाद किसान साथियों, रोज़ाना mandibhav, साप्ताहिक तेज़ी मंदी रिपोर्ट, खेती से जुड़ी सही समय पर सही जानकारी जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल फार्मिंग किसान को सब्सक्राइब। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। जय जवान, जय किसान।